Hello friends, Raj sir's online academy में आपका स्वागत है और आज हम देखेंगे लिटरेचर की एक बात। लेकिन ये सिर्फ लिटरेचर की बात नहीं है, ये डायरेक्ट आपकी और मेरी ज़िंदगी से जुड़ी हुई बात है, रोज़मर्रा की बात है। लिटरेचर हमारी ज़िंदगी से दसवीं के बाद डिस्कनेक्ट हो जाता है या हम लिटरेचर से डिस्कनेक्ट हो जाते हैं। हम लिटरेचर से डिस्कनेक्ट हो जाने की वजह से ये हो जाता है कि दसवीं के बाद वाली हमारी जो ज़िंदगी होती है वो कुछ हद तक प्रैक्टिकल ज़िंदगी हो जाती है और मॉडर्न वर्ल्ड्स के जो truths हैं, जो भी बातें हैं जो हम पर थोप दी जाती हैं, हम उनमें खो जाते हैं, उसी तरीके से देखने लग जाते हैं और हमारी ज़िंदगी जो बेहद खुशहाल अच्छी हो सकती है वो नहीं हो पाती। और यही एक बात है कि आज से हम लिटरेचर की बातें कर रहे हैं। लिटरेचर का अर्थ ही देखो कैसे होता है, क्रिएचर्स में से ईचर लिया गया है और लिट का मतलब होता है रोशन करना। मीन्स सारे प्राणियों को रोशन करने वाली जो बात होती है उसे लिटरेचर कहा जाता है। और लिटरेचर ये सिर्फ और सिर्फ इंसानी बात है, इंसान से जुड़ी हुई बात है, इसीलिए ये आ, इंसान को रोशन करने वाली बात है। क्योंकि लिटरेचर में सिर्फ एक बात होती है, the only thing there in literature. Means literature पढ़ने के बाद मुझे ऐसा लगा है कि the man in action, means हम जो लोग होते हैं, हम जो एक्शन करते हैं, लिटरेचर में जो एक्शंस हमें बताई जाती है, दिखाई जाती हैं, इन एक्शंस की वजह से इंसान की ज़िंदगी में अच्छी या बुरी बातें होती हैं, सुख आता है या फिर दुख आ जाता है। तो अ मैन इन एक्शन दसवीं के बाद हमसे डिस्कनेक्ट हो जाता है और हम नहीं समझ पाते कि देश दुनिया में सही माने में क्या हो रहा है, रिश्तों में सही माने में क्या हो रहा है, घरों में सही माने में क्या हो रहा है, जॉब की जगह पर, एक इंडिविजुअल की लाइफ में, समाज के तौर पर, एक इंस्टीट्यूशन के तौर पर, काम की जगह पर क्या हो रहा है, ये लिटरेचर में बहुत ही आइडियलिस्टिक तरीके से दिया जाता है। कोशिश की जाती है कि हम सिर्फ एंटरटेन ना होते हुए एंटरटेनमेंट के साथ साथ हम तक हम तक कोई सीख पहुंचे। मीन्स इंस्ट्रक्ट करना और डिलाइट करना, no instruct and delight. Literature का जो फंक्शन माना गया है वो है इंस्ट्रक्ट करना, सूचनाएं देना, इनडायरेक्ट सूचनाएं देता है लिटरेचर हमें, और उसी के बहाने हमें खुशियाँ मिलती हैं, हम खुश हो जाते हैं, हम आनंदित हो जाते हैं। ऐसी ही बहुत सारी कहानियां हैं, इंसान की ज़िंदगी का बहुत सारा जो हिस्सा है वो कहानियों से जुड़ा है। आज हम देखने जा रहे हैं King Arthur और उसके राउंड टेबल से जुड़ी हुई एक कहानी।
King Arthur एक बहुत ही आइडियलाइज्ड यंग किंग है, जो बहुत अच्छा है, जो आइडियल्स में विश्वास रखता है, एथिक्स में विश्वास रखता है। उसे लगता है कि ज़िंदगी एवे ही नहीं जी जाती, कैजुअली नहीं जी सकते। कुछ मॉरल्स होते हैं, कुछ आइडियल्स होते हैं, कुछ एथिक्स होते हैं और इनसे एक अच्छा कल्चर बनकर एक समाज के तौर पर हम जी सकते हैं। ऐसी King Arthur की अपनी धारणा है और ये धारणा को लेकर ही King Arthur को जाना और माना जाता है। लेकिन फिर भी राजा तो राजा है, युद्ध हो जाता है और राजा को बंदी बना लिया जाता है जो भी नेबरिंग किंग है उसके ज़रिए। नेबरिंग किंग उसे मार देना पसंद नहीं करता। इसकी वजह यह है कि नेबरिंग किंग को पता है कि राजा की उम्र कम है, he is a young king, और दूसरा कि he is an idealistic fellow, वो आदर्शवादी भी है। तो चलो इसे एक चांस देकर देखते हैं। और राजा बोलता है कि मैं तुम्हें छोड़ दूंगा। जिसने बंदी बनाया है वो राजा बोलता है कि राजा मैं तुम्हें छोड़ दूंगा, बस एक काम तुम्हें करना है कि मेरे एक सवाल का जवाब दे देना है। अगर तुम मेरे इस एक सवाल का जवाब दे पाओगे तो जाओ, मैंने तुम्हें बक, मैंने तुम्हारी जान बख्श दी, मैंने तुम्हें छोड़ दिया। और राजा उसे एक सवाल देता है कि what does a woman want, औरत क्या चाहती है। King Arthur जो कि एक बहुत ही इंटेलिजेंट, बहुत ही संजीदा, सिंसियर, आइडियलिस्टिक फेलो है, एथिकल फेलो है, वो जानता है कि ये सवाल इतना आसान नहीं है और इसका जवाब ढूंढना तो बिल्कुल भी आसान नहीं है। लेकिन फिर भी राजा को एक साल दिया जाता है और राजा आ, ये चैलेंज ले लेता है। अपने राज्य में चला जाता है, अपने दरबारियों से बात करता है, पोल लेता है, लोगों से बातें करता है, लेकिन जैसा जवाब चाहिए वैसा मिल नहीं पाता है। थक जाते हैं सभी लोग, राजा भी थक जाता है। लगता है कि आ, शायद अब राजा की ज़िंदगी नहीं बचेगी, राजा को डेथ पनिशमेंट लेनी पड़ेगी, वो सामने वाला जो राजा है वो डेथ पनिशमेंट दे देगा। तभी कुछ लोग राजा को बताते हैं कि जंगल में एक चुड़ैल रहती है, there is a witch in the jungle and she is very wise, बहुत होशियार है वो। लेकिन होशियार होने के साथ साथ उसकी जो कंडीशंस है, जो शर्तें हैं, वो बड़ी ख़राब होती है। मीन्स उसके पास जाना और अपना कोई सवाल देकर जवाब ले लेना इतना आसान नहीं है, उसकी कंडीशन को मानना पड़ता है। राजा आखिरी दिन आ चुका है तो राजा सुबह सुबह निकल पड़ता है विच से मिलने। विच से मिलता है और उसको तो पहले से ही सब कुछ पता होता है।
और witch को कहता है कि यार मीन्स ऐसी ऐसी बात हो गई है, मुझे ऐसा सवाल दिया गया है, अगर तुम मुझे इस सवाल का जवाब दे दोगी तो शायद मेरी ज़िंदगी बच जाएगी। तो वो कहती है कि हाँ, I can give you the answer of the question, लेकिन मेरी एक शर्त है, इस शर्त को तुम्हें मानना पड़ेगा। राजा बोलता है कि हाँ, I am ready for that. तो वो कहती है कि जो सर लैंसलॉट है, जो बहुत ही हैंडसम राजा का दोस्त है, वो उसी के दरबार में एक बड़ा सा सरदार है, सर लैंसलॉट के साथ मेरी शादी लगा देना। राजा बिल्कुल दहल उठता है, मीन्स राजा कहता है कि मेरी जान चली जाए तो चलेगा, लेकिन ऐसी चुड़ैल जो सालों से नहाई नहीं है, जो हैंचबैक है, मीन्स उसकी कुबड़ निकली हुई है, you know, जिसका सिर्फ एक दांत है और उसके पास खड़ा रहना भी बहुत ही ज़्यादा मुश्किल काम है, मीन्स एक किलस आती है, ऐसी उसकी सारी जो अपीयरेंस और उसका जो फिल्दीनेस है, तो राजा बिल्कुल नहीं बोल देता है कि नहीं मिस, मैं मेरी ज़िंदगी दे सकता हूँ, लेकिन इतना बुरा काम मैं नहीं कर सकता, तुम्हारी इतनी ख़राब जो कंडीशन है उसको मैं नहीं मान सकता और मेरे दोस्त को मैं आ, ऐसे नर्क में नहीं आ, झोंक सकता। राजा वापस आ जाता है, लैंसलॉट को पता चलता है कि ऐसी ऐसी कंडीशन रखी गई है और लैंसलॉट जो राजा का दोस्त भी है और राजा का एकदम मीन्स ग्रेट फॉलोवर भी है, राजा को मानने वाला भी है, तो वो कहता है कि it's okay, कोई बात नहीं, मैं तैयार हूँ, तुम जाकर आप जाकर उस चुड़ैल से कह दो कि लैंसलॉट तैयार हैं शादी करने के लिए। और राजा को जाना पड़ता है, राजा पहुँच जाता है चुड़ैल के पास और कहता है कि ठीक है, तुम्हारी जो शर्त है वो मेरे दोस्त को मंजूर है। और फिर वो बता देती है कि woman wants to live her life of her own, mean she wants her own freedom, she wants liberty and she wants to have the liberty to take the decision of her own life. अपनी ज़िंदगी के जो डिसीजंस है वो लेने की लिबर्टी औरत को चाहिए, अपनी ज़िंदगी अपने ढंग से जीने की लिबर्टी औरत को चाहिए। यही होता है एक स्त्री का the most essential क्या कहते हैं कि डिज़ायर। और ये बात राजा जब सामने वाले राजा को बोल देता है तो वो कहता है कि it is a right answer, ये सही जवाब है। और बस आ, शादी हो जाती है लैंसलॉट की। शादी होने के बाद जैसे ही लैंसलॉट हनीमून के लिए मीन्स जब जाता है तो दरवाज़ा खोलता है वो, नो जैसे ही दरवाज़ा खोलता है तो मीन्स चौंक जाता है, आश्चर्यचकित हो जाता है, क्योंकि अब जो बेड पर जो बैठी हुई जो आ, जो औरत है वो औरत कोई चुड़ैल नहीं है, बल्कि एक बहुत ही खूबसूरत औरत है, अ वेरी ब्यूटीफुल मेड, वो damsel is there, एक खूबसूरत सी लड़की है। तो वो चौंक जाता है और बोलता है कि ये सब क्या है। तो बताती है कि भाई देखो, आपके पास दो ऑप्शंस मैं रखती हूँ कि मैं रात को इस तरीके से खूबसूरत औरत बनकर आपके साथ रहूँगी और दिन में मैं वही चुड़ैल का रूप धारण किए हुए ज़िंदगी जीऊँगी, या फिर रात को मैं चुड़ैल बनकर आपके साथ रहूँगी और दिन में एक बहुत ही खूबसूरत औरत मीन्स आपकी वाइफ बोलकर मैं दुनिया के सामने पेश हो सकती हूँ। लैंसलॉट बिल्कुल भी मीन्स परेशान है कि क्या जवाब दे, और वो कहता है कि देखिए, this is all your choice, ये तुम्हारी चॉइस है, तुम्हें कैसे रहना है, आ, मैं इसमें बिल्कुल भी दखल अंदाजी नहीं देना चाहता हूँ। लैंसलॉट उसे उसकी राय लेने के लिए, उसका निर्णय ले, लेने के लिए मीन्स स्वतंत्रता बहाल कर देता है। वैसे स्वतंत्रता तो बहाल करने वाली बात है नहीं, लेकिन वो कुछ इस तरीके से कहता है कि you can take the decision of this sort of your own, by your own. और इस बात से वो जो खूबसूरत सी लड़की है जो पहले चुड़ैल थी, वो खुश हो जाती है और वो कहती है कि अब मैं हमेशा के लिए ऐसी ही रहूँगी, in the day time and even in the night time, because I was cursed, कि जब तक मेरी इस स्वतंत्रता को, को मानने वाला कोई मिल नहीं जाता तो मैं कर्स्ड थी। I was a cursed being, मुझे शाप दिया गया था और इस शाप से आज तुम्हारी इस सब जवाब ने मुझे मुक्ति दे दी है। अब मैं हमेशा ऐसे अप्सरा के जैसे तुम्हारे साथ दिन में भी और रात में भी रहूँगी। दोस्तों, ये कहानी बस अभी ख़त्म नहीं हो जाती। मीन्स जब फेमिनिस्ट मूवमेंट शुरू हुआ नाइनटीन सिक्सटी के बाद, you know, तो फेमिनिस्ट मूवमेंट शुरू होने की वजह थी कि हमेशा से लिटरेचर में हमने देखा है कि एक मेल डोमिनेटेड सोसाइटी ने एक सिस्टम के तौर पर, कभी रिलीजन के तौर पर, कभी इंस्टीट्यूशन के तौर पर अपनी बातें औरतों पर थोप दी हैं। और औरतों को ऐसा माना जाता है, है कि जैसे they are not able to take decisions, वो डिसीजंस लेने के काबिल नहीं है। और बहुत बार औरतों को डिसीजन मेकिंग से दूर रखा जाता है, घर की औरतों को डिसीजन मेकिंग से दूर रखा जाता है, वो छोटी छोटी बातों के भी डिसीजंस नहीं ले पाती हैं। तो इसका मतलब ये नहीं कि they are not able to, no, but most of the times हम उन्हें दबाए रखते हैं, उनकी स्वतंत्रता की हम कदर नहीं करते हैं, you know. तो ऐसे किसी चुड़ैल को आकर हमें बताना पड़ेगा कि yes, a woman wants to live her life by her own, of her own. She wants to take decision by her own, of her own. इस तरीके से अगर हम जाते हैं तो बड़ी आसानी से ये बात हो जाएगी और आसानी से हम समझ पाएंगे कि हाँ, everyone has a right to take decision of their own. खुद ही वो अपना डिसीजन लेने के काबिल हैं, वो ले सकते हैं। फिर अच्छा वाला डिसीजन, बुरा वाला डिसीजन, ये वक्त तय करता है और हम आगे बढ़ जाते हैं। अगर ऐसा कर सकते हैं हम, एक इक्वल स्टेटस में जी सकते हैं हम, तो एक अच्छे समाज की तरफ हमारे कदम बढ़ सकते हैं, नो, और एक अच्छा समाज हम बनकर ज़िंदगी जी सकते हैं। चाहे फिर वो आप पर्सनल रिश्तों में रहो, चाहे आप किसी फैमिली रिश्ते में रहें, चाहे आप हस्बैंड वाइफ मैरिटल रिश्ते में रहें, या जॉब की जगह पर रहें, या समाज में पब्लिक रिलेशनशिप में रहें, कहीं पर भी आप रहते हो, लेकिन अगर इस ढंग से हम सोचना शुरू कर देंगे तो एक बेहतर समाज बनने की तरफ हम ज़रूर कदम बढ़ा चुके होंगे। इससे भी ज़्यादा ज़रूरी बात यह है कि एक बेहतर इंडिविजुअल की तरफ हर शख्स अपना कदम बढ़ा सकता है। So thank you very much, keep watching our channel. और आपको अच्छा लगता है ऐसे बहुत सारे लिटरेचर की बातें अगर आप आ, सीखना, समझना, जानना चाहते हो तो ज़रूर हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें सर, ताकि सबसे पहले इसका इन नए वीडियोस का नोटिफिकेशंस आपको मिल सके। Thank you very much.